हेलो एवरीवन, आज हम बनाने जा रहे हैं मटन और मटर, कीमा और मटर। तो आधा किलो हमने लिया है कीमा, तीन डाल रहे हैं हम बड़े साइज़ की प्याज, तीन ही डाल रहे हैं टमाटर रफली चॉप किए हुए, और इसमें डाल रहे हैं हम क्वार्टर चम्मच है हल्दी, एक चम्मच है कश्मीरी लाल मिर्च, एक चम्मच है धनिया, एक चम्मच है नमक और एक चम्मच है सौंफ का पाउडर। ये डाल रहे हैं। और हमारे साबुत गरम मसाले हैं, पाँच हैं ये हरी इलायची, दो हैं मोटी इलायची, एक चम्मच शाह ज़ीरा है, पाँच लौंग हैं, दो दालचीनी के टुकड़े हैं, पाँच छः हैं लौंग और पाँच छः हैं काली मिर्च। और ये थोड़ा सा जायफल का पीस है, ये डाल रहे हैं इसमें। और ये दो चमचे डाल रहे हैं ऑयल और बस मिक्स कर, देखिए इसको अच्छे से मिक्स करे ले रहे हैं। अच्छे से मिक्स हो गया है। तो इसमें थोड़ा सा एक कटोरी पानी डाले दे रहे हैं और फिर से एक बार चलाते हैं इसको। और कुकर के ढक्कन को लगा दे रहे हैं और चार से पाँच सीटी लगाते हैं और मिलते हैं आपसे चार। देखिए चार से पाँच सीटी के बाद हमने ढक्कन को खोल लिया है और देखिए हमारा कीमा बहुत अच्छे से देखिए भुन गया है। ऑयल भी सेपरेट हो गया है, बहुत ही शानदार। देखिए इतना अच्छा कीमा भुना है हमारा। तो ये हमारे पास दो कप के करीब है मटर, तो ये मटर डाले दे रहे हैं हम इसमें। और इसमें डाले दे रहे हैं क्वार्टर चम्मच गरम मसाला। और इसमें गलाने के लिए मटर को थोड़ा सा पानी डाले दे रहे हैं कि ये थोड़े सूखे साइड पे ही रहते हैं, ये बहुत शोरबेदार तो बनते नहीं हैं। तो बस गैस का ढक्कन लगाते हैं और मिलते हैं दो से तीन सीटी के बाद। लीजिए फ्रेंड, तीन सीटी आ गई हैं और देखिए हमारा कीमा मटर बहुत शानदार बन गया है। अब इसमें डाल रहे हैं थोड़ा पुदीना, हरी मिर्चें और इसमें ये जूलियन कट कटा हुआ अदरक डाल रहे हैं।
और इसको चलाए दे रहे हैं और थोड़ी देर के लिए और ढके दे रहे हैं ताकि जिससे इसका फ्लेवर इसमें आ जाए धनिए का और पुदीने का और मिर्चों का। तो मिलते हैं दस मिनट बाद। लीजिए फ्रेंड, हमारा शानदार सा कीमा मटर बन के तैयार हो गया है। और आप इसे चावल से, पराठे से, आप रोटी से, नान से, कुलचे से जैसे खाना चाहें आप, आपकी मर्ज़ी है। और बहुत ही शानदार बना है, खुशबुएँ भी इतनी ज़बरदस्त आ रही हैं कि पकाते पकाते ही खाने का मन हो रहा है। तो फ्रेंड इस तरह बनाइएगा, घर वालों को खिलाइएगा और आपको मेरी रेसिपी पसंद आती है, झटपट बनने वाली रेसिपी है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, शेयर ज़रूर करिएगा। दुआओं में याद रखिएगा। मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ और मुझे इंस्टाग्राम पे भी फॉलो करिएगा। और मैं इसको अब गार्निश कर रही हूँ। आप अपनी मनपसंद की किसी भी चीज़ से गार्निश इसको कर सकते हैं। क्योंकि मुझे जैसा गार्निश करना आता है, आप लोगों को और अच्छे से आता होगा तो आप लोग और अच्छे से करिएगा। और इसे जूलियन कट अदरक से और हम डाल रहे हैं इसको पुदीने से, क्योंकि इसमें मटर पड़ी है तो मटर को भी पचाने में पुदीना बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। तो ट्राई करिएगा, ट्राई तो बनता है, मुझे कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी। मिलते हैं नई वीडियो के साथ। अल्लाह हाफ़िज़।